Hello friends, my name is Sitendra Chaudhary and I welcome to all of you to Prep IAS. दोस्तों आज फिर नई वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ नए MCQs. देखिए MCQs के थ्रू प्रिपरेशन करना हमेशा बेनिफिशियल होता है। वेल एस्टेब्लिश्ड साइंटिफिक रिसर्च है जो ये कहती है कि अगर आप किसी भी टॉपिक को पढ़ते हो तो आप उसका 25 से 30% ही रिटेन कर पाते हो over a short period of time. लेकिन जब आप उसको MCQs के थ्रू, क्वेश्चंस के थ्रू प्रिपरेशन करते हो तो आपकी जो रिटेनिंग पावर है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए MCQs के थ्रू तैयारी करना बहुत जरूरी है। इसलिए सभी लोग बोलते हैं कि जब भी आप कोई तैयारी करो एग्जाम से पहले, प्रीलिम से पहले, हमेशा जो है एक अच्छी सी टेस्ट सीरीज लगाओ और बहुत सारे क्वेश्चंस को सोल्व करो। चलिए पहला क्वेश्चन हम यहाँ पे देख लेते हैं। Consider the following statements regarding India Nepal relationship. देखिए इंडिया नेपाल रिलेशनशिप के बारे में आज जो है एक पेपर में आया है, एडिटोरियल आया है, आप वो भी देख सकते हो, क्योंकि रिसेंटली इंडिया और नेपाल में इनके रिलेशन तो खराब खराब हो ही गए हैं। अभी नेपाल के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है। पिछले कई सालों में वहां से 8 से 10 जो है प्राइम मिनिस्टर चेंज हो चुके हैं जब से वहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल स्टार्ट हुआ है। तो उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन है, एडिटोरियल है, बहुत शानदार, आप उसको पढ़ सकते हो, पढ़ना भी चाहिए आपको, बिकॉज जीएस पेपर 2 के अंदर इंडिया और उसके नेबर्स के साथ रिलेशनशिप हमारे सब्जेक्ट का पार्ट है। ठीक है, हमारे सिलेबस में आप जीएस पेपर 2 अगर देखोगे तो वहां पर relationship of India with its neighbours बिल्कुल एक्सक्लूसिवली मेंशन है, चाहे वो भूटान हो, नेपाल हो, चाइना, पाकिस्तान, श्रीलंका के साथ आपको तैयारी करना चाहिए। देखिए इंडिया और नेपाल के बीच में ये क्या कह रहा है, the boundary of India Nepal were fixed in 1816 by the British and India inherited the area over which the British had experienced territorial control in 1947। India shares boundary with 6 Indian state. आप भी मेरे साथ साथ क्वेश्चंस पढ़ते रहो क्योंकि आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। India shares boundary with 6 Indian states, Uttarakhand, Uttar Pradesh, West Bengal, Sikkim, Bihar and Jharkhand. What third statement said? It says India has signed 3 sister city agreement, 3 sister city agreement for twinning of Kathmandu, Varanasi, Lumbini, uh, Lumbini Bodh Gaya and Janakpur Ayodhya. ये तीन स्टेटमेंट यहाँ पे दी हुई हैं जो आज की एडिटोरियल के ऊपर ही बेस्ड हैं। तो आपको मैं थोड़ा सा समय देता हूं, आप अपना टाइम लीजिए और इसको सोल्व करने की कोशिश कीजिए। Elimination method is the best way to solve any MCQ. Elimination method मतलब तीनों स्टेटमेंट को पढ़ो जिसमें से एक स्टेटमेंट आपको ऐसा लगता है कि ये तो 100% अनट्रू है, इनकरेक्ट है, उस पर फोकस कीजिए। अगर आपको एक बार इनकरेक्ट स्टेटमेंट का पता चल गया ना, उसके बाद आप ऑप्शंस को देखो वो क्या कह रहा है, कौन कौन से ऑप्शन है, उस स्टेटमेंट को वहां से रिजेक्ट कर दो। देखिए इंडिया के अंदर अगर आपको इंडिया का मैप पता हो, अगर आप देखो कि इंडिया के अंदर कौन कौन सी स्टेट्स हैं जो लैंड लॉक्ड हैं, मतलब या ना तो वो किसी कोस्ट के साथ जाती हैं, ठीक है, कोस्ट के साथ, और ऐसी कंट्रीज जो ऐसी स्टेट्स इंडिया के अंदर जो किसी के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री भी नहीं बनाती हैं। अगर आप इंडिया के मैप को देखोगे तो देखिए यहाँ पे आता है आपका छत्तीसगढ़, बिल्कुल लैंड लॉक स्टेट है। एक आपका आता है मध्य प्रदेश और एक आता आपका हरियाणा, ठीक है, और यहाँ पे आ गया आपका ये Telangana, Telangana. So these are the states which are completely landlocked. ये कोई भी इंटरनेशनल बाउंड्री भी नहीं बनाते हैं। और कोस्टल, देखिए कोस्ट तो हम यहाँ पे छोड़ ही देते हैं क्योंकि वो हमारे क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ पे मैप में देखो, दिस इज नेपाल, यहाँ पे उत्तराखंड है, डेफिनेटली ये बन-, बनाता है, ठीक है, यूपी तो खैर बनाता ही है, ठीक है, ये आपका यहाँ पे बिहार आ गया, यहाँ पे आपका सिक्किम आ गया। तो these are the states, they share boundary with Nepal, they share boundary with Nepal. थोड़ा सा पार्ट देखिए आप यहाँ पे ये देख सकते हो, ठीक है। झारखंड तो बहुत दूर है भैया, ये झारखंड तो ये रहा, ठीक है। झारखंड भी जो है लैंड लॉक ही स्टेट है इंडिया का, ना तो कोस्ट लाइन के साथ बनाता ना इंटरनेशनल बाउंड्री के साथ, फ्रंट के साथ बनाता है। तो झारखंड वाला स्टेटमेंट हम क्या मैं यहाँ से रिजेक्ट कर सकता हूँ? अगर आपको थोड़ा इंडिया का मैप पता हो तो उसके बेसिस पे, तो I can reject statement 2, because Jharkhand बहुत दूर है यार वो नेपाल से, है ना। तो स्टेटमेंट 2 देखते हैं हम क्वेश्चन में, इसके अंदर स्टेटमेंट 2 दिया हुआ है फर्स्ट के अंदर, इसका मतलब ये तो ऑटोमेटिकली रिजेक्ट हो गई। Now again find out the 2, ये भी रिजेक्ट होगी क्योंकि बी के अंदर भी 2 दिया हुआ है। डी भी अपने आप ही रिजेक्ट होगी क्योंकि इसके अंदर भी 2 दिया हुआ है। अरे बचा कौन सा, ये। तो एग्जाम में जितना इंपॉर्टेंट करेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड आउट करना है उतना ही इंपॉर्टेंट इनकरेक्ट स्टेटमेंट को भी फाइंड आउट करना है। So if you go by the previous year questions of the UPSC, ये जो एलिमिनेशन मेथड है it is very very beneficial. और अगर आप बात करोगे तो बहुत सारे लोग इसके बारे में बात करते हैं कि that elimination method is actually the better way to solve an MCQs rather than finding the correct answer, because वो बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है। अगर आपने ठीक ठाक प्रिपरेशन की है, रिवीजन थोड़ा बहुत किया है 2-3 बार प्रीलिम से पहले, तो ये मेथड बहुत ही ज्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होता है, ठीक है। तो अगर इसके थ्रू जाऊं तो मैं स्टेटमेंट इज सी, देखिए पढ़ लेते हैं। वन में क्या कह रहा था, boundary of the India Nepal were fixed by 1816 by the British and India inherited the area. ये आज के एडिटोरियल में बहुत साफ साफ दिया हुआ है कि 1816 में ब्रिटिश इंडिया और नेपाल के बीच में अग्रीमेंट हुआ था, जिसमें ये जो एरिया है यहाँ पे, जो यहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है काला पानी, काला पानी, और यहीं पे एक पास है जिसे कहा जाता है लिपू लेखला पास। लिपू लेखला पास इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि बहुत ही यूनिक है। Lipulekh pass is situated on the trijunction of Nepal, Uttarakhand and China. Tri junction पे है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, कई बार यहाँ पे पूछा भी जा चुका है ये। तो यहाँ पे जो काला पानी है ना, काला पानी को लेके भी बहुत सारी प्रॉब्लम थी, आपको पता ही होगा। यहाँ पे मानसरोवर है, इंडिया ने एक रोड बनाया था मानसरोवर, कैलाश मानसरोवर जाते हैं ना लोग हिंदू पिलग्रिमेज के लिए, तो इंडिया ने यहाँ से रोड निकाल दिया ये बोल के कि काला पानी तो मेरा पार्ट है। नेपाल ने बोला नहीं सर, काला पानी आपका पार्ट नहीं है, ये मेरा पार्ट है, जिसको लेके काफी इशू भी जनरेट हुए। तो देखिए ये है काला पानी और ये यहाँ पे है लिम्पू यधुरा।
अब यहाँ से एक छोटी सी स्ट्रीम निकलती है, यहाँ से भी एक छोटी सी स्ट्रीम निकलती है जिसे काली रिवर कहा जाता है। नेपाल का मानना यह है कि काली रिवर का सोर्स यहाँ है, इसलिए सारा एरिया मेरा है जो ऑरेंज कलर में। इंडिया का मानना है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, काली सोर्स का रिवर जो है यहाँ पे है लिपुलेख के पास, तो ये बाउंड्री ये है। इस दोनों को, इसको लेके झगड़ा हुआ था। वैसे भी 1962 में जब चाइना का और इंडिया का वॉर हुआ था उस टाइम पे देखिए इंडिया नेपाल के रिलेशनशिप अच्छे हैं, तो नेपाल इंडिया ने उस टाइम पे यहाँ पे अपनी एक आर्मी बेस बनाया था। 62 के बाद भी वो हटाया नहीं गया, आज भी इंडिया के जो है सोल्जर्स यहाँ पे हैं, वो रहते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो, तो इंडिया का ही है क्योंकि ब्रिटिश के साथ भी हमारा अग्रीमेंट हुआ था। बाद में नेपाल वाले जो है वो दूसरे मैप्स लेके आए, 1876 का मैप लेके आए, 1882 का मैप लेके आए, जिसके अंदर काला पानी को नेपाल का पार्ट दिखाया हुआ है। इंडिया 1850 का मैप लेके आया जिसके अंदर उसको इंडिया का पार्ट दिखाया हुआ है। तो वो मैप का लेकर थोड़ा सा झगड़ा हुआ था, हालाँकि इफेक्टिवली यहाँ पे इंडिया का ही कंट्रोल है। वो थोड़े दिन उछले जरूर, ये जो ओली थे वहाँ के प्राइम मिनिस्टर, अभी भी प्राइम मिनिस्टर हैं वहाँ के, ये उछलते रहे थोड़ी देर क्योंकि चाइना के साथ इनके रिलेशनशिप अच्छे हैं और वो ना थोड़ा सा ध्यान भटकाना चाहते थे अपने पॉलिटिकल क्राइसिस से, तो ये हो गया। दूसरा क्या कहता है, India has signed 3 sister city agreement. देखिए ये दो कंट्रीज के बीच में और दो स्टेट्स के बीच में एक कल्चरल रिलेशनशिप बनाने का एक इनिशिएटिव है, कल्चरल रिलेशनशिप बनाने का इनिशिएटिव है जिसे कहा जाता है सिस्टर, अ, सिस्टर सिटी अग्रीमेंट। मतलब जैसे कल्चरल रिलेशनशिप की आप लोग बात करते हो, जैसे काठमांडू और बनारसी है ना, काठमांडू जो है इसे कहा जाता है कल्चरल कैपिटल ऑफ नेपाल, ऐसे ही बनारस को कहा जाता है कल्चरल कैपिटल ऑफ इंडिया, है ना। तो इन दोनों के आपस में रिलेशनशिप है, दोनों हिंदूज, अ, बहुत सारे पिलग्रिमेज हैं यहाँ पे, बहुत सारे पुराने टेम्पल्स हैं यहाँ पे। लुम्बिनी और बोध गया दोनों महात्मा बुद्ध से रिलेटेड हैं, तो ये सिस्टर सिटीज हैं। ऐसे ही जनकपुर और अयोध्या है ना, प्रभु श्री राम कहाँ से थे? फ्रॉम अयोध्या। और माता सीता कहाँ से थी? फ्रॉम जनकपुर। जानकी थी ना, जानकी नाम था उनका, जो राजा जनक थे उनको जमीन में से निकाला था, है ना। तो वो आप सबको कहानी पता है। तो these are the sister city agreement between all these cities, so that is why option C is correct. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Uh, what, uh, this second question is saying, it is saying, uh, this, आप इसको थोड़ा पढ़िए, एक मिनट लीजिए और आंसर को सोल्व करने की कोशिश कीजिए। वैसे भी अगर आपने न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ा होगा तो इजीली सोल्व हो ही जाएगा। तो एक मिनट का टाइम देता हूँ, इसको पढ़ो और उसके बाद इसको हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पे, ठीक है। Consider the following statements regarding National Commission for Backward Classes NCBC. NCBC is a statutory body, अच्छा, under the Ministry of Social Justice and Empowerment. Okay, first statement. Second statement is saying that it it, uh, participates and advises on the social economic development of the society and educationally backward classes and evaluates the progress of their development under the union and any state. Okay, this statement is saying this. और क्या कह रहा है, it has all the powers of civil court, it has all the powers of civil court while trying a suit. ठीक है, एक सिविल कोर्ट होता है, क्रिमिनल कोर्ट होता है, आपको ये पता होगा।
ठीक है, सिविल कोर्ट का मतलब होता है जब दो लोगों के बीच में झगड़ा होता है, और क्रिमिनल कोर्ट का मतलब ये होता है, क्राइम का मतलब ये होता है जब आप सोसाइटी के अगेंस्ट में क्राइम करते हो या स्टेट के अगेंस्ट में जो है क्राइम करते हो, that is your criminal case. ठीक है, जैसे आपने किसी का मर्डर कर दिया, रेप कर दिया, वो सब क्रिमिनल केस हो जाते हैं आपके। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, NCBC is a statutory body. Statutory body, we have two types of body. एक होती है हमारे पास स्टैट्यूटरी बॉडी, एक होती है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी भी होती है। ये बॉडी सारी की सारी लक्ष्मीकांत में मेंशन्ड है, ठीक है, आपको जाके वो पढ़ना चाहिए। Constitutional bodies, non constitutional bodies, statutory bodies. Statute का मतलब होता है जब कोई बॉडी, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई इंस्टीट्यूट एक कानून बना के बनाया जाता है, एक कानून आप पास करते हो, उसके बेसिस पे उस ऑर्गेनाइजेशन को एस्टेब्लिश करते हो, that is your statutory body. Constitutional body वो होती है जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में मेंशन होती है, जैसे इलेक्शन कमीशन, यूपीएससी, कैग, ये सब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि एनसीबीसी जो है it's a statutory body under the ministry of social justice and empowerment. और आपने थोड़ा बहुत लक्ष्मीकांत पढ़ा हो तो ये मैं आपको ये बता देता हूं कि this is not a statutory body, this is a constitutional body. It was established as a statutory body. इसको एज अ स्टैट्यूटरी बॉडी ही इसको एस्टेब्लिश किया गया था, but later on, but later on इसको हम लोगों ने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया। ठीक है, 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू हम लोगों ने इसको बना दिया एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी मतलब इसको हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन कर दिया किसी आर्टिकल के अंडर में। ठीक है, आर्टिकल के अंडर में। तो ये स्टेटमेंट आपकी हो गई यहां से इनकरेक्ट, आपकी हो गई इनकरेक्ट। अब तो आप देख लेते हैं क्वेश्चन इसके अंदर, ऑप्शन के अंदर, तो एक इसके अंदर है तो ये तो अपने आप ही इनकरेक्ट हो गया, ये भी इनकरेक्ट हो गया, ये भी इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि सबके अंदर एक दिया हुआ है। This is a constitutional body under the ministry of social justice and the empowerment. ठीक है, ये वाला वर्ड आपका यहाँ पे गलत है, तो this can be rejected easily. और जब इसको रिजेक्ट कर दिया तो समझ लो आपके राइट आंसर। देखिए ये क्वेश्चन भी आपका एलिमिनेशन मेथड के थ्रू हो सकता है बहुत बढ़िया तरीके से। तो 2018 तक देखिए 1993 में ये एस्टेब्लिश हुई थी मंडल कमीशन के बाद। मंडल कमीशन आपको पता होगा, इंदिरा साहनी केस जिसको कहा जाता है, इंदिरा साहनी केस जिसमें ओबीसीज को भी जो है कोटा दिया गया था, उसके बाद इस बॉडी को बनाया गया था। लेकिन उस टाइम पे एनसीबीसी एक्ट नाइनटीन, अ, 1993, 1992 वो हम लोगों ने पास किया था, फिर इस बॉडी को बनाया था। लेकिन 2018 के अंदर हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया। और यह अमेंडमेंट क्या होता है, what is the meaning of this amendment? जब भी आप कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कुछ नई चीज ऐड करते हो, That is called constitutional amendment. यहां पे एक और पॉइंट आपको बताता हूं, जब आप कुछ चीज सब्ट्रैक्ट करते हो that is also called constitutional amendment. मतलब चेंज करना, या तो उसमें प्लस करो या उसमें माइनस करो, दैट इज कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ठीक है, चलिए तो हमें राइट आंसर तो पता चल ही गया, लेकिन एक बार हम लोग देख लेते हैं कि स्टेटमेंट अगली क्या कह रही है। It part, it participates and advises on the, participate भी करता है, एडवाइज भी करता है on the socio economic development. Social plus economic दोनों चीजें होता है। सोशल मतलब जैसे एजुकेशन, जैसे हेल्थ, ये सब सोशल में आ गया। इकोनॉमिक का मतलब जो आउटपुट से रिलेटेड है, जो पैसे से रिलेटेड होता है। Of the socially and the educationally, socially and the educationally backward classes. वो क्लास जो है सोशली भी बैकवर्ड होनी चाहिए और एजुकेशनली भी बैकवर्ड होनी चाहिए। इकोनॉमिकली बैकवर्ड नहीं लिखा हुआ है। सोशली बैकवर्ड का मतलब यह है जैसे कोई लोअर कास्ट है, चाहे उसके पास पैसे हों बट स्टिल उसके साथ, उसके साथ जो है डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है सोसाइटी में। तो आप इकोनॉमिकली स्ट्रोंग हो उसके बावजूद भी सोशली आप बैकवर्ड हो, because you are not getting the respect you deserve in the society. और एजुकेशनली तो आपको पता चली गया कि पढ़े लिखे नहीं हो। It has all the powers of the civil court. देखिए सिविल कोर्ट की पावर है इसके पास, क्रिमिनल कोर्ट की पावर नहीं है। ठीक है, चलिए स्टेटमेंट थर्ड क्या कहता है? Statement third is saying consider the following statements regarding GST council, goods and service council. एक बार इसको आप थोड़ा देख लीजिए, एक मिनट आपको देता हूं, आप इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद हम इसको आंसर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, GST council, goods and service council. Council का मतलब होता है it's a grouping of experts जो डिसीजंस लेते हैं। ठीक है, तो GST council is, is also grouping जिसके अंदर जो है स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव और सेंटर्स के रिप्रेजेंटेटिव बैठते हैं और फिर वो डिस्कस करते हैं। क्या डिस्कस, डिस्कस करते हैं? टैक्सेशन डिस्कस करते हैं, क्योंकि जीएसटी क्या है? It's a goods and service tax. Tax GST talks only about indirect tax, not the direct. Direct taxes, direct taxes का कोई लेना देना नहीं है। It also talks about indirect taxes. Indirect taxes की हमारी कंट्री में अलग-अलग स्लैब्स हैं, 28% है, 12% है, 18% है। तो ये डिस्कस करती है काउंसिल के इसमें हम लोग कौन से प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं, कौन से पे सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, कौन से पे टैक्स बढ़ा सकते हैं, किस पे टैक्स घटा सकते हैं, वो सब के सब चीजें डिस्कस करती है। And GST council is the top most or the largest or you can say the most powerful body when it comes to the decision taking about the taxation in India. तो ये है जीएसटी के बारे में, आज ही ये आर्टिकल आया है हिंदू में, आप उसको पढ़ सकते हो। It is a constitutional body, okay, article 279A, okay, for the making recommendation to the union and the state. देखिए यूनियन को भी रिकमेंडेशन कर सकती है, स्टेट को भी। देखते हैं स्टेटमेंट करेक्ट है कि नहीं है। Government on issue related to the goods and service tax, goods and service tax, okay. GST council is chaired by the RBI governor. देखिए ये स्टेटमेंट ना थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गया। अगर आपको जीएसटी काउंसिल के बारे में पता है तो गवर्नर का इससे कोई लेना देना नहीं है। गवर्नर जो है बैंकिंग से मतलब रखता है, Taxation is not a territory of banks, ठीक है, taxation is a territory of fiscal policy, और फिस्कल पॉलिसी में गवर्नमेंट का रोल होता है, बैंक्स का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, ठीक है, बैंक्स को अलग चीज़ है। तो जी आरबीआई गवर्नर का यहाँ से कोई लेना देना नहीं है। तो स्टेटमेंट टू यहाँ पे इनकरेक्ट है, तो उसके हिसाब से हम लोग देख लेते हैं। टू किस किस के अंदर है भैया, यहाँ पे टू है रिजेक्ट करो, यहाँ पे टू है रिजेक्ट करो, यहाँ पे टू है रिजेक्ट करो, तो एक ही स्टेटमेंट बचा हमारे पास। एलिमिनेशन मेथड मैं बता रहा हूं आपको is the key. You need to find out the incorrect option which is given to you. अगर आपने वो कर लिया तो आप करेक्ट आंसर तक, आपने अगर ये जान लिया ना कि कौन कौन से रास्ते गलत हैं, तो सही रास्ते पे अपने आप ही पहुंच जाओगे। तो first statement is definitely correct, it's a constitutional body, article under article 279 A, ठीक है। Third statement is also correct according to this, it is considered as the federal body. Federal का मतलब ये होता है जिसके अंदर स्टेट और सेंटर दोनों पार्टिसिपेट करते हैं, that is the meaning of federal, where both the center and the state get their representation. Okay, very good. तो ये देखिए जीएसटी काउंसिल की यहाँ पे मीटिंग हो रही है, ये हैं अरुण जेटली जी, अनफॉर्चुनेट इनकी डेथ हो चुकी है, ठीक है। जब ये फाइनेंस मिनिस्टर थे तो ये इसके चेयरपर्सन हुआ करते थे, तो फाइनेंस मिनिस्टर इसके चेयरपर्सन होते हैं, ठीक है। ऊपर से ministry of, minister of state for finance जो है वो इसके दूसरे मेंबर होते हैं from the centre side. Vice chairperson होते हैं one of the state finance minister, जो स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो अपॉइंट करते हैं स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर्स को, यहाँ पे वो भी आते हैं मीटिंग में बैठते हैं। और दूसरे मेंबर होते हैं स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर्स जो हैं वो दूसरे यहाँ पे मेंबर्स होते हैं। क्योंकि सेंटर स्टेट दोनों बैठते हैं इसलिए कोई भी डिसीजन लिया जाता है वो दोनों के कंसेंसस के साथ लिया जाता है। डिसीजन मेकिंग में जो वन थर्ड वोट होती है वो होती है सेंटर की, और जो टू थर्ड वोट होती है वो होती है स्टेट की। तो दोनों मिलजुल के डिसीजंस लेते हैं। कोई भी डिसीजन अगर पास करना है तो कम से कम 75% लोगों की आपके पास वोट होनी चाहिए, तो वो डिसीजन पास हो सकता है। मतलब टैक्स प्लस करना है, माइनस करना है, जो भी आपको वहाँ पे प्रोविजन लेके आने हैं। So that was about GST council. GST is nothing but VAT, ठीक है, value added tax on a larger scale. दूसरे जितने भी इनडायरेक्ट टैक्स थे अभी वो मर्ज कर दिए गए हैं। आपने मुझे कमेंट सेक्शन में क्या बताना है, आपने मुझे ये बताना है कि ऐसी कौन सी आइटम्स हैं इंडिया में जो जीएसटी का पार्ट नहीं है। कमेंट सेक्शन में आपके आंसर का वेट करूंगा मैं, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बता रहा हूं। ओके, चौथा क्या कह रहा है, question number four, consider the following statements regarding intermediary guidelines and the digital media ethics. आजकल बहुत झगड़ा है, मैं परसों और कल में सब लोग ऐसा सोच रहे थे कि शायद इंडिया से फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम वगैरह बंद हो जाएगा। ऐसा क्यों है? अभी आपको पता है कि जो फेसबुक है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट में दिल्ली हाई कोर्ट में भी गया है। देखिए यहाँ पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में झगड़ा हो रहा है कुछ बातों को लेके। IT act.
अब वो झगड़ा क्या है थोड़ा सा आपको बताऊंगा, लेकिन उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे ये क्वेश्चन है। Guidelines and the digital media ethics code. पहला क्या कहता है, the code mandates for appointing a resident grievance officer, chief compliance officer and the nodal contract. देखिए आजकल एक बहुत करंट में है तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। It is mandated to submit weekly reports on complaints received from the users and action taken. Okay, इसको एक रिपोर्ट सबमिट करानी पड़ेगी कि जो भी कंप्लेंट्स यूजर्स ने डाली हैं। Instant messaging apps were to make provisions for tracking the first originator of the message. First originator of the message. Okay, देख लेते हैं यहाँ पे ये क्या कह रहा है। चलिए यहाँ पे आप अगर आप न्यूज़ पढ़ रहे होंगे तो यहाँ पे एक चीज़ आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जैसे एयरटेल है, ठीक है, एयरटेल सबको इंटरनेट प्रोवाइड कराता है। अगर मान लो मेरे पास एयरटेल का सिम है और मैं इंटरनेट पे सर्च करता हूँ how to make bomb, तो वो मेरा गलती है। वो इन, वो एयरटेल को अगर ऐसा नहीं है कि कल को अगर कोई पर्सन इंटरनेट पे खोज कर रहा है और सर्च कर रहा है कि how to make bomb और पुलिस वाले एयरटेल वालों को जाके पकड़ेंगे, ऐसा नहीं है। Airtel is just a service provider. Same happens with the Facebook, same happens with the WhatsApp. अगर आप लोग मान लो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के अगेंस्ट में अगर आप अगर आप व्हाट्सएप पे मैसेजेस फॉरवर्ड करते हो तो इसमें व्हाट्सएप का कसूर थोड़ा ही है, आपको पकड़ा जाएगा। WhatsApp is just an intermediary. यहां पे यह सवाल है, गवर्नमेंट ये कह रही है कि अगर ऐसा होता है फ्यूचर, अब ऐसे हो ही रहा है बहुत सारा है ना, सोशल मीडिया पे आपकी ऐप्स का यूज करके अगर कोई पर्सन किसी दूसरे पर्सन को उसके सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहा है या स्टेट के अगेंस्ट में, सरकार के अगेंस्ट में, देश के अगेंस्ट में कुछ एक्टिविटी कर रहा है, तो आप हमें बताओगे कि वो कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है ना। जैसे लोग दिन भर व्हाट्सएप पे मैसेज फॉरवर्ड करते रहते हैं, मैंने कोई यहाँ से व्हाट्सएप मैसेज बनाया और वो पूरे देश में सर्कुलेट हो गया। सरकार फेसबुक से जाके ये पूछ सकती है कि ये मैसेज कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है, ताकि हम उसको जाके पकड़ सकें। यहां पे यह सवाल है। तो ये कह रहे हैं फेसबुक से कि आप ऐसा करो, ये जो IT rule है इसके अंदर में ये सारी चीजें मेंशन है, अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपका इंटरमीडिएरी का स्टेटस हम यहां से खत्म कर देंगे। ऊपर से फेसबुक व्हाट्सएप का ये कहना है कि अगर हम लोग इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हर किसी का मैसेज ट्रैक करना पड़ेगा। अरे तभी तो पता चलेगा ना वो मैसेज कहां से ओरिजिनेट हुआ है। और इसको ट्रैक करना एक तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है, क्योंकि व्हाट्सएप की जो चैट होती है वो वन टू वन एनक्रिप्टेड होती है, इसे कोई भी नहीं पढ़ सकता। लेकिन अगर सरकार ये प्रोविजन ऐड कर रही है, इसका मतलब व्हाट्सएप को आपके मैसेज पढ़े पढ़े, अब देखो व्हाट्सएप का मैसेज पढ़ेगा तभी तो ट्रैक करेगा। तो व्हाट्सएप ये कह रहा है कि ये एक तो टेक्निकली भी पॉसिबल नहीं है इतने सारे बिलियंस ऑफ मैसेजेस को रीड करना, दूसरा, ये लोगों की प्राइवेसी के अगेंस्ट में भी है। देखिए यार, मैं अपनी गर्लफ्रेंड के साथ अगर मैसेज कर रहा है कोई पर्सन, मैं कर रहा हूँ, कोई कर रहा है, तो वो प्राइवेट मैसेज है, व्हाट्सएप उसको क्यों पढ़ेगा? It's a private conversation. तो व्हाट्सएप यही कह रहा है कि this is against the privacy ethics, लेकिन सरकार ये कह रही है देखो प्राइवेसी प्राइवेसी कुछ नहीं होता, it's not an absolute right, है ना। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है कोई भी फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, अगर जरूरत पड़ेगी सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसको चेंज किया जा सकता है, है ना, इन्फ्रिंज किया जा सकता है। यहाँ पे ये इशू है, तो इसी को लेके क्वेश्चन है। The code mandates for appointing the residential grievance officer, chief compliance officer and the nodal complaint officer. मतलब अगर आपको ने मान लो किसी ने, अ, किसी पर्सन ने किसी लड़की की फोटोग्राफ लेकर सोशल मीडिया से अगर उसके साथ छेड़खानी करके उसको अगर सोशल मीडिया पे अगर उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, तो अगर वो लड़की कंप्लेंट करती है तो कहाँ कंप्लेंट करेंगी? तो उसके लिए जो है एक ग्रीवेंस ऑफिसर होना चाहिए, नोडल कॉन्टैक्ट ऑफिसर होना चाहिए। तो this statement is absolutely correct. Third statement क्या कहता है? Instant messaging apps were to make provisions to tracking the first originator. देखिए इस हमने पहले ही बात कर लिया, तो this statement is also correct. It is mandated to submit weekly report. देखिए वीकली रिपोर्ट वगैरह की बात नहीं करता है, तो this statement is incorrect. Question number five क्या कहता है? Which among the following is a possible cause for the inflation India. Inflation मतलब महंगाई, महंगाई, महंगाई मतलब राइज इन प्राइस, यही तो होता है महंगाई, है ना, rise in price of goods and services over a period of time. अब ये महंगाई बढ़ती कैसे है, कुछ ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। एक मिनट आपको देता हूं, आप try to find out which is the right answer. ठीक है, पहला क्या कह रहा है? हायर इनपुट प्राइसेस, मतलब एक जूता बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? लेदर चाहिए। तो लेदर क्या है? वो इनपुट है ना, leather is input, raw material. अगर इनपुट का ही प्राइस बढ़ जाएगा तो डेफिनेटली जूते का प्राइस भी बढ़ जाएगा, और जब जूते का प्राइस बढ़ेगा तो inflation. Yes definitely this is the right statement. अगला क्या कहता है? Disruption in the rural economy. अब मान लो कोई एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है, है ना, मान लो चिप्स है, कोई चिप्स बनाने वाली कंपनी है, उसको जो आलू आ रहे हैं वो किसी रूरल एरिया से आ रहे हैं। अगर रूरल एरिया के अंदर ही डिसरप्शन हो जाएगा तो वो जो आलू की सप्लाई रुक जाएगी, और जब आलू की सप्लाई रुकेगी तो इससे इनपुट कॉस्ट बढ़ जाएगा, है ना। इनपुट कॉस्ट बढ़ेगा तो डेफिनेटली आपका फाइनल जो प्रोडक्ट होगा उसका प्राइस भी बढ़ जाएगा। This statement is also correct. Third statement क्या कहता है? एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स लाइक मनरेगा। क्या ये मनरेगा से महंगाई बढ़ती है? बिल्कुल बढ़ती है, क्योंकि जितना मनरेगा का मतलब ये है that you are giving money to the people, और जब लोगों के साथ पास ज्यादा पैसा आएगा तो वो ज्यादा खर्चा करेंगे, उनकी डिस्पोजेबल इनकम बढ़ेगी, और जब लोगों की इनकम बढ़ती है they demand more and more, and when they start demanding more and more, it means they are willing to pay higher prices for the goods and services. तो जब मनरेगा के अंदर में लोगों के जब पास जब पैसा आएगा तो वो ज्यादा डिमांड करेंगे, ज्यादा डिमांड करेंगे तो चीजों का कीमतें जो है वो भी बढ़ने लगेंगी, और इसी को कहते हैं इन्फ्लेशन। तो जब भी इकोनॉमी के अंदर सैलरी बढ़ाई जाती है तो इन्फ्लेशन जनरेट होती है।
ओके, तो this statement is also correct. अगला क्या कहता है, low interest rates on the loans. अब देखिए बैंक से लोग लोन लेने के लिए जाते हैं, है ना। अगर लोन के इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हाई होंगे तो लोग बैंक में नहीं जाएँगे, लेकिन अगर वही बैंक अगर लोन बहुत सस्ते रेट में देने लगे, चीप रेट्स पे देने लगे, तो सारे के सारे लोग बैंक लोन लेने के लिए बैंक में भागेंगे, है ना। किसी को कार लोन, किसी को होम लोन, किसी को एजुकेशन लोन, किसी को पर्सनल लोन, किसी को मैरिज लोन, किसी को कोई लोन। तो जब लोन सस्ते हो जाएँगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग बैंक से पैसा लेंगे, तो मतलब लोगों के पास ज़्यादा पैसा आएगा। और जब इकोनॉमी में ज़्यादा पैसा आता है तो इन्फ्लेशन जनरेट होती है, महँगाई बढ़ती है, क्योंकि ज़्यादा पैसा आने से लोग ज़्यादा चीज़ें डिमांड करते हैं, और जब डिमांड बढ़ती है तो इन्फ्लेशन बढ़ती है, जिसे कहा जाता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन। दो तरह की इन्फ्लेशन होती है ना, डिमांड पुल और cost push. Cost push inflation जो इस पहली स्टेटमेंट में है, मतलब जब रॉ मटेरियल का प्राइस बढ़ जाता है, इनपुट प्राइस बढ़ जाता है। और दूसरा आपका आ गया ये डिमांड बढ़ जाती है, जब मनरेगा के थ्रू भी डिमांड बढ़ती है, है ना, जब लो इंटरेस्ट रेट होते हैं तब भी डिमांड बढ़ती है। तो ये सारी सारी चीजें डिमांड वाले सेक्टर में आ जाए। Increasing indirect taxes by the government, indirect taxes by the government. देखिए इनडायरेक्ट टैक्सेस से कैसे बढ़ेगा, जब सरकार ज्यादा जो है इनडायरेक्ट टैक्सेस को बढ़ाएगी तो इसका सीधा सीधा फर्क किस पे पड़ेगा। इनडायरेक्ट प्राइसेस का मतलब होता है जो सभी के ऊपर इक्वल होते हैं, सभी के ऊपर इक्वल होते हैं। इनडायरेक्ट प्राइसेस, जैसे किसी ने कोई प्रोडक्ट बनाया, जैसे किसी ने शैम्पू बनाया या कोई लैपटॉप बनाया, तो उसके ऊपर सरकार इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाती है। अगर सरकार इनडायरेक्ट टैक्सेस लगा देगी तो उस प्राइस, उस जो प्रोडक्ट है उसकी कीमत बढ़ जाएगी, है ना। ज्यादा इनडायरेक्ट टैक्सेस मतलब ज्यादा प्राइस ऑफ द गुड्स, और जब ज्यादा प्राइस हो जाएगा तो दिस इज इन्फ्लेशन, ठीक है। So this statement is also correct. So all statements are correct here. So answer should be D, 1, 2, 3 and 4. ठीक है, तो these were the 5 questions which were taken from the today's the Hindu newspaper. ठीक है, थोड़ा सा डिटेल में मैंने जाने की कोशिश करी है, ठीक है, तो क्योंकि ताकि आप उस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझ सको। लेकिन अगर आप हिंदू न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ते हो तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाते हैं फ्रॉम ऑल द सेक्शन, इधर पॉलिटी, इकोनॉमी, जो भी आपको सेक्शन करने हैं। तो this is all for the day, thank you very much, all the best, जय हिंद।